हेलो स्टूडेंट स्टांडर एड के साइसमें चेप्टर नमबर टेंग विचिंग द एज ओफ एडोरेजंस यह हमारा कंटीनु था ठीक है उसमें हमने लास्ट में देखा था कि रोल ओफ होर्मोन्स ठीक है रोल ओफ होर्मोन्स इन कंप्लिटिंग द लाइफ इस्ट्री इसमें होर्मोन्स कैसे काम करते हैं वह हमने देखा था ठीक है आज हम देखें हैं रीप्रोड़क्टिव है रीप्रोड़क्टिव यही मतलब कि एडोरेशंस के वक्त हमें खाने में कौन-कौन सी चीजे ध्यान में रखनी चाहिए ठीक है जिसकी वज़े से हमारा बोडी ग प्रेश है उसकी उपर से हमारी हेल्थ होती है कि वह इंसान हेल्थी है या नहीं है ठीक है तो कीप दो बोडी हेल्थी एवरी यूमन बीइंग एट एनी एज तो हेल्थी रहने के लिए कोई भी एज हो पर हमारी डायेट ठीक होने चाहिए मतलब कि हमें खाना अच्छे से हुआ है यहां ढर्ट एल्थ के लिए उप कभी कभी हो जाए ऐसा बात नहीं है कि आप कभी भी मत खा उससे test भी मत करो ऐसा नहीं बड rhagory उसका खाने में यूज मत करो कहीं कहीं बार हो जाएं तो इसमें कुछ घलत नहीं है ठीक है बड बहुत-ज्यादा नहीं होना चाहिए ठीक एकसरासइस भी करनी पड़ती है सिर्फ खाने से कुछ नहीं होता थिके थोड़ी बहुत एकसरासइस करो तो आपकी बॉर्डी क्या रहती है healthy रहती है और टॉन में रहती हूं ठीके टॉन में मतलब कि ज्यादा मोंटे नहीं हो जाने आप ठीके तो यह थोड़ा योगा एक्सरसाइज देली थोड़ा बहुत होना चाहिए ज्यादा टाइम ना मिले तो आधे गंटे के लिए यह करो ठीके वह आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है जो आपके ग्रोथ में अभी आप सबकी ए जाँ रखना बहुत ज़रूरी है ठीके वरना अगर आप इस समय ध्यान नहीं रखोगे तो जब आपके एडल्सन की एड़ चली जाएगे आप एडल्स बन जाओगे फिर आपकी बोडी वीक रहे जाए ठीके तो इस समय आपको खाने में बहुत ध्यान रखना चाहिए मैं नहीं बोल रही हो कि कॉल्डिंग्स या तो चिप्स वगेरा या तो अच्छा टेस्टी-टेस्टी खाना मत खा समय असा नहीं बोल रही हूँ बट खाना चाहिए एडली उसका यूज नहीं होना चाहिए ठीके डेवीगे खाने में तो हमारा रेड्यूलर जो घल्डी होती है इसलिए इस सब का ध्यान लगना बहुत ज़रूरी है Nutritional needs of the adolescence Adolescence की Adolescence की nutritional needs क्या होती है Adolescence is a stage of rapid growth and development Hence the diet for an adolescent has to be carefully planned ठीक है इस समय में हमारी diet है वो एक्दम plan होनी चाहिए You have already learned what a balanced diet is Balanced diet क्या है वो हम आगे के chapters में पढ़ चुए है Recall that a balanced diet means that the meals include proteins, carbohydrates, fats and vitamins in requisite proportion Balanced diet का मतलब क्या होता है ये सारी चीज़े उसमें जुरूरी quantity ने होनी चाहिए ठीक है Our Indian meal of roti, rice, dal and vegetables is a balanced meal हमारा चो Indian meal है वो दम balanced meal है Milk is a balanced food in itself Milk अपने आप में एक balanced food है उसमें से हमें बहुत सारा calcium और protein लेता ठीक है Fruits अपने अपने आप में एक balanced food है उसमें बहुत सारा calcium और protein लेता ठीक है उसे जो भी चाहिए वो सारे nutrition मिल जाएगे क्योंकि जो मधर को दी है वो अपने खाने में एसा diet food ही लेंगे सारे nutrition बहुत अच्छी तरीके से मिले ना वेसा ही food मधर खाती है ठीक है तो मधर के milk में से बेबी को ये सारे nutrition मिल जाएगे ठीक है जब तक बेबी 6 महने का नहीं होता ना तब तक उसे पानी भी नहीं दिया जाता सिर्फ वो मधर के milk पे milk ही दिया जाता है छे मेने का होने के बाद उसे धीरे धीरे खाने में पानी और थोड़ा liquid हो पेसा दिया जाता है जैसे कि fruit के चुशी फिर जो mug बोलते हैं ना हम ठीक है उनको जो हम क्या हम करते हैं उसे बोल करते हैं आपने हम कहें कि बाफ देला बग के उसका पानी दिया जाता है फिर हम जो दाल होती है उसका पानी दिया जाता है वैसे थोड़ा जो liquid होता है वो धीरे धीरे उसे start करते हैं खिलाना ठीक है छे महेने तब तो उसे कुछ भी ने दिया चाता पानी भी नहीं ठीक है now iron builds blood and iron rich foods such as leafy vegetables, jaggery, meat, citrus, indian, gooseberry that is amla are good for adolescents ठीक है हमें पता है हमारे blood में क्या होता है hemoglobin और hemoglobin के लिए iron मिलना बहुत ज़रूरी है अगर iron होगा तो ही hemoglobin बड़ेगा ठीक है तो ही hemoglobin बनेगा और body में बड़ेगा भी ठीक है आपने कई बार सुना होगा कि इसका HP down हो गया है HP मतलब hemoglobin ठीक है तो वो ladies के लिए 11 से कम नहीं होना चाहिए और boys के लिए 12 से कम नहीं होना चाहिए girls के लिए hemoglobin body में 11 से कम नहीं होना चाहिए और boys के लिए 12 से कम नहीं होना चाहिए अगर इससे कम हुआ तो आपकी बोड़ी बहुत वीक हो जाएगी ठीके तो इसके लिए आईरोन ज़रूरी है और आईरोन भीच फूट कौन कौन से यह दे को नाम दिये यह याद रखने हैं हाँ आपको लीफी वेजिटेबल्स मतलब कि मम्मी जो बाजि ही बोलती है या जो ग्रीङ भाजी वगे राजिसे तीमेठी की बाजी पालक की बाजी वो आईधी वेजिटेबल्स में से हमें आईरोन बहुत सारा मिलता है फिर जगरी मतलब कि गुर मेड़ जो नोन वेजिटेरियन खाते है हुँके लिए मेड़ फिर सीट्रस, फिर सीट्रस मतलब की खटे जो पदार्थ होते हैं वो, ठीके, फिर इंडियन गुजबेरी तटीज आमला, आमला, ठीके, आर गुड फोर एडोल सैंस, चेक आइटम्स for lunch and dinner in your meal, is the meal balanced and nutritious, हम चो खाना खाते हैं, meal for lunch में, या तो dinner में, या तो breakfast में, वो पूरी तरह के से nutrition है, वो देखना चाहिए, वालब की सारी चीज़े उसमें आजानी चाहिए, ठीके, does it include cereals within which give energy and milk, meat, nuts and pulses which provide proteins for growth, also does it include fats and sugar that give energy, what about fruits and vegetables which are protective foods, chips and packed or tinged snacks, though very tasty, should never replace regular meals, as they do not have adequate nutritional value, chips और जो तीन केंस आते हैं, मतलब की पल्गरिक्स होगे रहा, वो होते तो बहुत टेस्टी है, बट वो हमारे meal को replace नहीं करने चाहिए, meal मतलब की हमारा lunch याटो dinner, ठीके, आप नास्ते में आपको बहुत ज़र भूख लगी हो, तो नास्ते में थोड़ा बहुत खाल हो, तो चलेगा, ठीके, बट वो हमारे lunch याटो dinner में नहीं होने चाहिए, ठीके, आपको कौन-कौन सी इसमें से क्या मेंता है, वो सब कुछ यहाँ पेटका है, ठीके, आप पर्सनल हाइजिन, पर्सनल हाइजिन क्या होता है? पर्सनल हाइजिन, मतलब की हमारी आसपास की चीज़े हमें क्लीन रखनी है, हमें खुद को क्लीन रखना है, कई बार कई बच्चों को ऐसे यादित होती है, कि दो तेन दिन तक नहाते नहीं है, तो वो हाइजिनिक नहीं है, क्योंकि हमारा जो पसीना निकलते है उसमें बेक्टेरिया होता है, वो बेक्टेरिया की वज़े से हम बिमार पढ़ सकते हैं, इसलिए डेली टू डेली नहाना चाहिए, और समर में तो कहीं बार ऐसा बोलते हैं, कि अगर पसीना ज्यादा हो त उतना खुदको क्लीन रखना चाहिए, ठीके, इटीज मोर नेसेसरी पूर टीनेचर्स, बिकोज द इंग्रीज अग्तिविटी ऑफ स्वेट ग्लेंस सम्तेम्स में बोडी स्मेली, एडोल संस को तो यह थियान बहुत रखना चाहिए, क्योंकि उनकी बोडी ग्रो होती है, औ उनने पसीना बहुत ज्यादा आता है, तो उसकी वज़े से उनकी बोडी में से पसीने की स्मेल आती है, चलिए उनको तो नहाने का बहुत ही ध्याँ रखना चाहिए, ठीके, ओल्पार्स ओट बोडी सुट भी बोश देंग्ते इस बेहेवरी, ठीके, हमारी बोडी का हरे प of catching bacterial infection, girls should take special care of cleanliness during the time of menstrual flow, they should keep track of their menstrual cycle and be prepared for the onset of menstruation, use sanitary napkin or clean homemade pets, change pets after every 4 to 5 hours is per the requirement, ठीके, गल्स को तो जब menstrual होता है ना तो बहुत ध्यान रखना चाहिए, 4 to 5 hours में पेड को change करने चाहिए, अगर आप sanitary pet use करते हो, या तो homemade pet, मितलब कि अगर आप कपडा यूज करते हो, तो वो ही कपडा बार-बार मत use करो, 2-3 बार use करने के बाद उससे फेक दो, ठीके, और अगर कपडा यूज करते हो, तो उससे अच्छे से wash करना चाहिए, Now, physical exercise, exercises क्या माइने रखती है, walking and playing in fresh air keeps the body fit and healthy, all young boys and girls should take walks, exercises and play outdoor games, इनसे उनकी body healthy रहती है, Now, say no to drugs, आमें पता है, drugs कितने गंदे होते हैं, नाम तो आपने सुना ही होगा, movies में देखा ही होगा, ठीके, Adolescence is a period of much activity in the body and mind which is a normal part of growing up, Adolescence के बाद हमारे body में और mind में बहुत सारा changes आते हैं, जिसकी बचे से हमें इसा लगता है कि body में ये क्या हो रहा है, ठीके, so do not feel confused or insecure, if anybody suggests that you will get relief if you take some drugs, just say no, unless prescribed by the doctor, ठीके, अगर आपको doctor prescribe करे कि आपकी body के लिए आपको ये दवाई ज़रूरी है, तो ही रो, otherwise कुछ अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, drugs are addicting, आपको एक बार नहीं तो आपको लग लग जाएगी, if you take them once, you feel like taking them again and again, they harm the body in the long run, they ruin health and happiness, you must have heard about AIDS, which is caused by a dangerous virus HIV, these virus can pass on to a normal person from an infected person, by sharing the syringes used for injecting drugs, ठीके, HIV virus से AIDS होता है, जैसे की coronavirus से COVID-19 होता है न, ठीके, वैसे ही इसे होता है, वो एक healthy person को कैसे होता है, अगर दूसरे infected person के contact में आए, तो directly contact से नहीं होता, अगर उसे injection लगायागा है, वो syringes का अगर use किया चाहे, तो लगता है, ठीके, it can also be transmitted to an infant from the infected mother through her milk, ठीके, अगर मधर को, अगर already AIDS है, तो उसके बच्चे को भी हो सकता है, through milk, ठीके, तो वाइरस can also be transmitted through sexual contact with a person infected with HIV, ठीके, अगर HIV infected कोई person हो, ठीके, तो उसके साथ sexual contact से भी यह spread हो सकता, ठीके, तो यह था हमारा यह chapter, आज हमारा यह chapter यहाँ पे खतम होता है, ठीके, इसकी exercises, question वगेरा मैं आपको next lecture में लिखवा दूंगी, आज यहाँ तक रखते हैं, कर दो एन सिरी हमारा यहाँ, अपहाँ दूंगी, अपपश्गाओर श्योंगी सी देराफनी छोंगी स्वोल झाट में गांड़ाँ्दीकरा-उठीरा झाल झाल टूंगी będąाओर शनी पक्यामत मैं पकाया यहाँ आपकोn प कमोने हैं, चापको बास्स्ट्ट्पूर् सूंग